अस्सलाम वालेकुम। Hope you all are fine. आज हम लोग करेंगे यूनिट वन the सी के क्वेश्चन आंसर्स। सबसे पहले आप पेज प्रिपेयर करेंगे, क्लास वर्क लिखेंगे, डेट लिखेंगे, मार्जिन लाइन ड्रॉ करेंगे राइट साइड पे, ठीक है। कोई लफ्ज़ बेटा आपका मार्जिन लाइन को टच नहीं करना चाहिए। राइटिंग आपने नीट एंड क्लीन करनी है, फ़ॉन्ट का आपने ख्याल रखना है, नैरो लाइंस पे आप लोग लिख रहे हैं और लाइन छोड़ के लिखिएगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर आप मेंशन करेंगे, पेज नंबर है आपका फाइव, यूनिट वन है the Sea, Lesson3 है डाइविंग फॉर ट्रेजर, ठीक है। क्वेश्चन आंसर है, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, what do Dave and Jack use to find the sunken ship, ठीक है। संकन शिप को फाइंड करने के लिए डेव एंड जैक ने क्या यूज़ किया था, तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे they use to they used an echo screen to find the sunken ship. तो उन्होंने क्या यूज़ किया था, इको स्क्रीन यूज़ किया था संकन शिप को फाइंड करने के लिए। क्वेश्चन नंबर टू है how far is the sunken ship from the boat. तो जो संकन शिप था वो बोट से कितनी दूर था, इसका आंसर है the sunken ship is about eighty minutes below the surface. तो जो संकन शिप था वो सतह समंदर से तकरीबन एटी मीटर जो है वो नीचे था। क्वेश्चन नंबर थ्री है how long does Jack plan to spend on sea bed. तो कितना टाइम जैक ने सी बेड पे स्पेंड करने का प्लान किया हुआ था, तो आंसर इसका है Jack plan to spend about forty minutes on the sea bed. तो जैक ने प्लान किया हुआ था वो फोर्टी मिनट्स जो है वो सी बेड पे रुकेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है what does Jack breathe through. Jack जो है वो पानी में जाके सांस कैसे ले रहा था, तो आंसर है Jack breathe through an air line. तो उसके पास एक एयरलाइन थी, वो उसके ज़रिए से सांस ले रहा था। क्वेश्चन नंबर फाइव है what does Jack speaks through. तो जैक कैसे बोल रहा था वहाँ से, आंसर है Jack speaks through a phone line. Jack जो है फ़ोन लाइन से बात कर रहा था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है why is it hard to see inside the old ship. तो जो ओल्ड शिप था उसके अंदर देखना क्यों मुश्किल हो रहा था, आंसर है इसका it was hard to see inside the old ship because it was too dark. उधर बहुत ज़्यादा अंधेरा था इसलिए वहाँ पे देखना मुश्किल हो रहा था, ठीक है। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन है why is it hard for Jack to fight the octopus. जो ऑक्टोपस के साथ जैक की फाइट हुई थी वो हार्ड क्यों थी, उसे मुश्किल क्यों लग रही थी, आंसर है इसका it was hard to fight the octopus because it was very strong. वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था इसलिए उसके साथ फाइट करना जैक को मुश्किल लग रहा था। क्वेश्चन नंबर एट है was it more important to bring the treasure और टू कम अप सेफली। ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि वो जो ट्रेजर उसको मिला था वो लेके आता या फिर खुद ही सेफली ऊपर आ जाता, तो आंसर है it was more important to come up safely. खुद जो है वो सेफली ऊपर आना ज़्यादा ज़रूरी था, ठीक है बेटा। ये अपनी कॉपीज़ के ऊपर नीट सा लिख लें और इसको याद भी कर लें।